अभी हम चल रहे हैं, इसका ना एक राइड रिव्यू ले लेते हैं फटाफट कि भाई कैसी चल रही है। देख लो वर्जन थ्री है गाड़ी तो यार स्मूथ है यार, और इसकी डिस्प्ले मुझे लग रहा है थोड़ी सी अलग है यार, तो बट वो किसी को कमी लग सकती है, किसी को अच्छी चीज़ लग सकती है। तो हेलो गाइस, आज हम जा रहे हैं यामाहा के शोरूम में। जैसे कि आपको पता होगा कि यामाहा की new brand new M T fifteen version three आई है एंड हमारी आर वन फाइव न्यू वाला वर्जन है, आर वन फाइव का नया वाला जो आपने देखा होगा, इसमें T F T colour display दे दी है कंपनी वालों ने, यामाहा वालों ने। बट उत्तराखंड में गाइस यामाहा की बाइक आई नहीं रही थी जो एम टी वर्जन थ्री थी। तो मैंने बहुत मैंने बोला हुआ था विशाल भाई को, जैसे अभी हमने देखा मंडे को बाइक आ गया, आज मंडे है, आप डेट देख सकते हो। अभी भाई शाम के सात पाँच बज रहे हैं, इस टाइम पे मैं जिम जाता हूँ, बट गाइस मैंने जिम को स्किप कर दिया है। मैंने बोला आप लोगों के साथ मुझे वीडियो को शेयर करना है ताकि आप लोग को मैं इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ भाई गाड़ी कैसी है, फर्स्ट इंप्रेशन कैसा है, मेरे को कैसी लगी है। तो पूरी डिटेल बनाएंगे, वहीं जाके पता चलेगा भाई कि बाइक की कैसी लग रही है दिखने में। तो चलते हैं, मिलते हैं आपको शोरूम में चल के गाइस, और फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा फुल डिटेल के साथ। तो चलते हैं, मिलते हैं आपको शोरूम में चल के। चुके हैं शोरूम के बाहर, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे। तो अभी चलते हैं अंदर, बातचीत करते हैं भाई से, क्या सीन है, क्या सीन है। तो गाइस सो गाइस अभी हम बैठ, ये रही हमारी version three M T fifteen, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे। तो अभी हम चल रहे हैं, इसका ना एक राइड रिव्यू ले लेते हैं फटाफट कि भाई कैसी चल रही है। देख लो वर्जन थ्री है, यहाँ भाई की डिलीवरी भी हो चुकी है, शोरूम ये रहा हमारा। तो एक राइड लेके आते हैं इसकी फटाफट, क्विक राइड मतलब पता चलेगा भाई कैसी बाइक चल रही है। भाई फील तो बिल्कुल नया वाला आ रहा है भाई, मज़ा आ रहा है माँ कसम, क्योंकि यार mt 15 मेरा भी क्रश क्रश था यार। भाई गाड़ी ज़्यादा नहीं चलाएंगे, थोड़ा सा चलाएंगे हम। भाई गाड़ी तो काफ़ी स्मूथ है यार, मतलब मज़ा आ रहा है चलाने में। अभी देखते हैं थोड़ा सा और चला के पता चलेगा। भाई गियर शिफ्टिंग तो इसकी स्मूथ है, मेरे वाली से भी स्मूथ ज़्यादा लग रही है इसकी गियर शिफ्टिंग, तो काफ़ी सही लग रहा है भाई इसको चलाने में। और इसमें गाइस देखो दो तीन चीज़ें आगे, ब्रेकिंग मार के देखेंगे इसकी कि ब्रेकिंग कैसी है। पहले आगे चल लेते हैं थोड़ा, क्योंकि तभी हमें पता चल पाएगा। इस ब्रेकिंग की बात करें, dual channel A B S दे दिया है, उससे ब्रेकिंग काफ़ी अच्छी हो रही है गाड़ी की। एंड एल ई डी इंडिकेटर दे दिया है फुल। देखो इसका हेडलाइट सेटअप तो एल ई डी था ही, आपने देखा ही होगा, और L E D indicator setup दे दिया है। गाड़ी काफ़ी स्मूथ है यार चलाने में ना, अच्छी चल रही है गाड़ी। देखते हैं भाई क्या सीन है इसका। तो गाड़ी बढ़िया है, थोड़ा हल्का सा भगाते, ज़्यादा नहीं भगा सकते यार क्योंकि देखो नई गाड़ी है। तो बस मैं नॉर्मल चलाने के लिए लाया था ताकि मुझे पता चल पाए कि गाड़ी का रिस्पॉन्स कैसा है। भाई गाड़ी का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है एंड भाई राइड करने का मौका मिल पाया भाई, और ये विशाल भाई की वजह से भी है। तो गाइस आप लोग भी <laughs> ट्रस्ट यामा मतलब जो हमारा कैलाश हॉस्पिटल के पास है, नियर हमारा <clears throat> डिस्पिना पुल, इस शोरूम से जाके ना आप भी M T fifteen version three को ले सकते हो, यामाहा की आर वन फाइव एम को भी ले सकते हो। भाई को नाम ले लेना मेरा META RIDER, और भाई आपको डिस्काउंट भी लगा देंगे बढ़िया। और गाड़ी की बात करें, गाड़ी काफ़ी बढ़िया है भाई, तो मुझे तो सही लग रही है भाई, पूरी प्रॉपर मतलब फील आ रहा है गाड़ी को चलाने में। तो राइड ले ले, ले लेना तो मेन वही फैक्टर था मेरा कि पता चल पाए गाड़ी का रिस्पॉन्स क्या है। अभी चलते हैं, शाम का समय हो रहा है क्योंकि भाई ने मुझे कॉल करके बुलाया था, तो देखो अभी कितना हो रहा है। गाड़ी तो यार स्मूथ है यार, और इसकी डिस्प्ले मुझे लग रहा है थोड़ी सी अलग है या तो सेम है। अच्छा मैंने अपने उसमें वाइज़र लगा रखा है ना, तो इसलिए मेरी थोड़ी अलग दिख रही होगी, मुझे थोड़ा इससे देखने में अल, अलग सा लग रहा है, अटपटा लग रहा है मतलब। बट गाड़ी यार काफ़ी स्मूथ है, वही हमारा स्लीपर क्लच दे रखा है, स्मूथनेस गाड़ी की, मनूवर करना बहुत ईजी है, इंडिकेटर भी इसमें बढ़िया है। क्या चाहिए यार, अब तो परफेक्ट हो गई है। हाँ थोड़ी सी ओवर प्राइस बोल सकते हो, बट राइड की बात करें अभी थोड़ा पिकअप कम पकड़ रही है क्योंकि भाई गाड़ी आपको बता देता हूँ। हाँ बस इसमें एक दिक्कत है, अगर आप न्यू ड्राइवर हो, इसमें अभी तक ये चेंज नहीं करा यार, इसकी ना <clears throat> indicator का एंड हॉर्न का जो पोजीशन है वो सिमिलर ही है, सेम ही है। तो ये चीज़ थोड़ा अगर चेंज कर देती यामाहा, बट कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी अब मतलब आप बोल सकते हो, अब मेरे को लगता है वैल्यू फॉर मनी है भाई। अभी भी कुछ बंदे बोलेंगे कि वैल्यू फॉर मनी नहीं है, बट भाई मेरे लिए मेरे को तो वैल्यू फॉर मनी लगती है, क्योंकि जो यामाहा की भाई आप बोल सकते हो इंजन की रिलायबिलिटी होती है, एंड गाइस इसकी इंजन की रिलायबिलिटी के साथ आपको पता है परफॉर्मेंस भी अच्छी प्रोवाइड करता है, वी वी टेक्नोलॉजी है इसके अंदर, माइलेज भी अच्छा है, और क्या चाहिए। तो अब चलते हैं हम शोरूम की साइड। तो गाड़ी के हमने ले लिया क्विक राइड ताकि पता चल गया है। तो गाड़ी काफ़ी बढ़िया है भाई, क्विक राइड लेके इसकी क्विक राइड रिव्यू बोल सकते हो आप, जो भी है। मतलब भाई गाड़ी यार बल क्या बोलूँ यार, मैंने एम टी को कुछ बोल नहीं सकता भाई, मैंने इसलिए तो ली थी यार ये गाड़ी ना। और रात को देखने में तो यार मॉन्स्टर लगती है, देखो लुक देखो भाई तगड़ी। इसकी जो रोड प्रेजेंस है ना भाई, मेरी mt fifteen जैसे कि आप देख ही पा रहे हो, ये रही अपनी इजुमी, इसकी भी रोड प्रेजेंस ठीक है। बट मुझे बस इसमें एक कमी लगी, बट वो किसी को कमी लग सकती है, किसी को अच्छी चीज़ लग सकती है, वो इसके एलॉय, ये कलर मुझे पसंद नहीं आया। बट भाई राइड रिव्यू बोलो, फर्स्ट इंप्रेशन बोलो, गाड़ी भाई काफ़ी तगड़ी है यार। ए बी एस भी दे दी अब तो, इसमें ब्रेकिंग भी अच्छी कर दी है। वॉक अराउंड देखो भाई गाड़ी क्या है यार, क्या लग रही है ब्रो, क्या ही बोलूँ इस गाड़ी के बारे में, तगड़ी। और, और इसमें टी सी एस भी दे दिया है इस T C S, T C S अगर आपको नहीं पता, ट्रैक्शन कंट्रोल, देखो टी सी एस दे दिया इसमें, लिखा हुआ आ रहा है टी सी एस, ये देखो है टी सी एस लिखा हुआ आ रहा है इसमें, देखो देख रहे हो, तो टी सी एस भी दे दिया इसमें, ट्रैक्शन कंट्रोल, काफ़ी बढ़िया चीज़ है। ऑन करने का सिस्टम उसमें बाद में बताऊंगा, बट ये काफ़ी एक्सपोज है, इसको सही कर देगी यामाहा तो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो बस यही था मतलब एक राइड रिव्यू।